तो हमें आपर यह function की दन है, जो denote करता है एक person की ability to understand special concepts को, जहाँ पर T है person की age, जो इस प्राक्टिक में belong करती है, हमें show करना है rate of increase of ability, जो person की है, वो decrease होती है in ages में, यानि कि हमें show करना है यह जो हमें a given है, इसकी rate of increase, यानि da by dt, हमें इसे show करना है कि यह decrease होती है, तो decrease हो करने के लिए हम क्या करते है, गर हम इसको let's say rate को r let कर ले, तो decrease के लिए हम इसके derivative को less than 0 शो कर देंगे, in this bracket, in 5 to 80, तो करते हैं इसे, तो इसे लिख लिएते है, पहले हम निकालेंगे da by dt, तो da by dt निकालने के लिए, इसका differentiation करेंगे, तो root t का differentiation हो जाएगा, 1 by 2 root t, और 1 by 3 constant as it is, तो यह आजाएगा 1 by 6 root t, यह आजाएगा हमारे r की value, अब हमें इस r को decreasing शो करना है, यानि हम r' less than 0 शो करेंगे, in this 5 to 18 bracket, okay, तो हम इसका derivative लिते हैं फिर से, तो हम निकालेंगे dr by dt, तो 1 by 6 root t का derivative, 1 by 6, 1 by root t, तो इससे लिख सकते हैं, t की पार minus half, तो यह आजाएगा minus half आगे, into t की पार minus half, minus 1, यह आजाएगा 1 by minus 12, t की पार minus 3 by 2, और जैसके हम दिख सके हम यह value तो negative है, क्योंकि यहाँ पे minus है, तो यह 5 to 18 में भी negative ही रहेगी, तो हैंस हमने शो कर दिया, यह decreasing है, अब हम आजएगा रा दाश लेख दो आगया, तो rate of increase in ability decrease होगी,